सब्जेट गो में आप सभी का स्वागत है आज हम जानेंगे कि एड्संस एकाउंट में अगर आपके वेबसाइट के कारण किसी तरह का या किसी पोश्ट के कारण एड्संस वाइलेशन आ जाता है तो उसे आप कैसे हटा सकते हैं आईए जानते हैं और मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ तो दिखिए जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एड्संस एकाउंट में दिखा देता हूं सब सब पहले आपको यहाँ पे दिखे लिखा है one or more of your site has been in violation of AdSense policies ठीक है तो आपको पता होगा अगर आप Google AdSense ad अपने website या blog पे लगाते हैं तो उसमें भी कई तरह के privacy और policy होता है जिसको जो है आपको agree करना पड़ता है उसके बाद आप AdSense के ad को लगा सकते हैं और अगर उन privacy policy को आप violation करते हैं तो Google जो है आपका AdSense account जो है उसको बंद कर सकता है और उसके बाद आपके site पे किसी भी तरह का ad नहीं चलाए जाएगा तो वो यहाँ पे एक जो है आगया है violation इसमें देख सकते हैं आप तो यहाँ पे अभी एक ही violation है मेरे पास तो यहाँ पे क्लिक करके privacy यहाँ पे policy center पे क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं ठीक है तो यहाँ पे हम जानेंगे कि कैसे इसको जो है हम remove कर सकते हैं और कैसे हम जो है अपने account को बचा सकते हैं फिलाल अगर अभी आप देखेंगे तो अभी site पे add आ रहा है यह mysubjectgo.com website है ठीक है जहाँ पे मैं technical knowledge आपको बताता हूं तो add तो अभी चल रहा है लेकिन इसने notice हमें send किया है और यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसको आपको जल्दी से violation को देखना है और पढ़ना है और इसको agree करना है ठीक है अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो कुछी दिनों में आपका adsense account बंद हो जाएगा तो आज हम जानेंगे कि कैसे हम solve कर सकते हैं और कैसे इसको बचा सकते हैं तो इसे देखने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल subscribe नहीं किया है subject हो तो subscribe कर लिजिए और bell icon भी दबा दीजिए इससे क्या होगा जब भी कोई नया video तो आपको जो है इस पर मिलता रहेगा तो आयए देखते कि कैसे हम इसको और मुड़ कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पॉल पे चले जाएए यह जो bars देख रहे हैं इस bars पे click करके यहाँ पे आईए यहाँ पे आपको मिल जाएगा चले मैं home कर देता हूं और उसके बाद सुरू से मैं आपको दिखाता हूँ, ताकि आपको समझने में किसी भी तरह का परेशानी नहों, देखे यहाँ पर इस तरह का आ रहा है, ठीक है, हमने यहाँ किलिक किया, उसके बाद यहाँ पर जाएए, सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद, यहाँ पर नीचे देखे Policy Center, Policy Center पर click करेंगे आप, तो यहाँ पर आपको जो है, violation का information मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं, आप site का नाम आ रहा है, blog का, और यहाँ पर warning जो है, लिखा हुआ है, और यह जो हमें notice दिया गया है, यह March 15, 2018 में आया है, ठीक है, तो अब इसको हम कैसे solve कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले अपना email चेक करते हैं, और वही वाला email चेक करना है, जिससे आपने AdSense account लोग इन कर रखा है, ठीक है, जिससे AdSense account आपने बना रखा है, इस site के लिए, तो मैंने यहाँ पर mail खोला, तो mail में देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ AdSense, ठीक है, और देखे, effective website, mysubjectgo.com, और जिस URL link से affected हुआ है website, वो link यहाँ पर दे रखा है, ठीक है, यह किसी page का हो सकता है, पोस्ट का हो सकता है, ठीक है, और इसका क्या, क्यों हुआ है ऐसा, वो यहाँ पर explain किया गया है, लिखके, और कैसे इससे हम बस सकते हैं, कैसे इसको हल कर सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पर दे रखा है, how to solve, ठीक है, और जो भी जानकारी आपको चाहिए, एटसंस, privacy policy के बारे में, उसके लिए यहाँ पर कुछ important link दिये गया है, तो सब सब पहले हमें जो है check करना इसको, कि यह है क्या, तो इस पर click करते हैं, ठीक है, इस URL के बज़े से, लिंक के वज़े से हुआ है, तो इसको जब click करेंगे, आप तो देखें, यह आपके site पे ले जाएगा, और आपने जो भी डाल रखा होगा, उसके बारे में बताएगा, तो देखें, यहाँ पर site खुल गया है, और यहाँ पर मैंने एक post डाला था, website block करने के लिए software कैसे download क करें, तो यह जो है, adsense के privacy के खिलाफ है, किसी कारण से यह जो है, उसके privacy policy को violation कर रहा है, ठीक है, आप क्या करना पड़ेगा हमें, अब इसे जो है, remove करना पड़ेगा, तो remove करने के दो ही तरीके हैं, या तो आप इसका title change कर सकते हैं, कुछ इसमें changes कर सकते हैं, या इसको delete क कर सकते हैं, तो मैं यहाँ simple delete करना चाहूँगा इसको, ठीक है, क्योंकि अभी फिलाज जो हमें, अपना adsense account जो है, उसे बचाना पड़ेगा, तो चलिए देखते हैं, इसको कैसे हटाते हैं, इसके लिए यहाँ पे, इसको copy कर लेते हैं, इसके title को, ठीक है, title copy करके और चलत करेंगे, तो बहुत time लग जाएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे डाला, और all post में जाके, और अब यह निकल के आ जाएगा, तो देखें, यह वाला है, और इसको मैंने private भी कर दिया था बाद में, जैसे मुझे notice मिला तो private, लेकिन इसको delete करेंगे, यहाँ से, ठीक है, तो चलेए, delete करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे ट्रांस लिखा है, ट्रांस कर देंगे, तो यह जो है, delete होके आपके, उसमें आ जाएगा, ट्रांस वाले में, तो इसको delete कर देते हैं, यहाँ से, जो है वो delete कर दिया है यानि कि trans कर दिया अब वो इसमें आ जया ठीक है आब वो publish नहीं आब वो site पे नहीं दिखेगा चलिए खोल के देखते हैं एक बार mail यहाँ पर यह link है खोलते हैं तो देखते हैं क्या RI दिक्कत है यहाँ ठीक है तो दिखें यहाँ पर 404 का RI आ गया है यानि वो post जो है हमने delete कर दिया अपने site से ठीक है तो चलिए इसको बंद करते हैं यहाँ आ जाएए absence में अब यहाँ पर क्या करना है आपको यहाँ पर filter है यहाँ पर कुछ नीचे लिखा हुआ है तो यहाँ पर click करना है आपको ठीक है यह जो date यहाँ पर दिखा रहा है यहाँ पर क्लिक किजिए अब यहां पर मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर यह कह रहा है कि अगर आप इस चीज को delete कर दिया है तो मुझे बताए कि आपने हटा दिया है ठीक है इससे क्या होए यह जो है एक बार जो है confirm करेगा Google के help center जो है confirm कर लेगा और उसके बाद जो notice आ रहा है आपके absence में यह उपर वाला इसको जो है remove कर दिये जाएगा ठीक है इसको हटा देंगे वो लोग तो हम इसको बता देते हैं कि हमने जो है वो पोस्ट डिलीट कर दिया है ठीक है और इसमें और भी बहुत सारी चीज लिखा है कि जिस भी पेज पे आपको लगता है कि Google का privacy policy violation हो सकता है उन सब पे जो एड आप बंद कर सकते हैं ठीक है देखें साइट पे आप जो है जो पोस् को रख सकते हैं लेकिन उसमें चाहिए तो एड बंद कर दीजे ठीक है फिर violation notice आपको नहीं आएगा लेकिन हमने पोस्ट जो है डिलीट कर दिया ताकि गलती से फिर कभी ना आ जाए ठीक है उसके बाद करते हैं mark resolve अब यहां पर देखें यह site है और यह कह रहा है please confirm क्या हाँ हमने हटा दिया ठीक है इस पर टिक कीजिए ठीक और टिक करने के बाद चलिए मैं एक बार आपको दिखा देता हूं इसको हमने copy किया अगर आपको नहीं पता कि इसका मतलब क्या है तो copy कर सकते हैं इसको आप ठीक है इस तरह से copy कर लिजिए इसको यहां पर select करेंगे जब आप तो यह जो है copy हो जागा और copy करने के बाद जो है नया टैप खोलिए और google translate ठीक है कि यह दिक्कत कभी-कभी आज आता अटसंस में तो कुछ चीज़े अगर नहीं पता है आपको तो google translate में जाके उसको translate कर लिजिए यहां पर ठीक है यहां पर English कहिजिए और यहां क्रम हीतियों के अनुरूप है ठीक है अनुरूप का मतलब की follow कर रहा है उसके rule को तो यह हो गया उसके बाद कर दीजे mark resolved ठीक है तो यह जो है इतना सा काम आपको करना है अगर आप इतना सा काम कर देते हैं उसके बाद आप देखेंगे कि यह जो है दो तिन दिन के अंदर ह आ रहा है आपको violation का यह जो है remove हो जाएगा ठीक है अपने आप remove कर देंगे google वाले तो यह एक जो है मैंने आपको बताया कि अगर आपके site के वज़े से आपके adsense account में कोई भी violation आ जाता है तो उससे आप कैसे निपट सकते कैसे उसको हटा सकते हैं अगर आपको यह जानकार आपके लिए में तब तक के लिए बाई